yamunanagar में विजिलेंस टीम ने बड़ी कार्रवाई करते हुए महिला थाने में छापेमारी की, जहां एक महिला ASI और एक सब इंस्पेक्टर को दस हजार रुपए की रिश्वत लेते हुए विजिलेंस टीम ने गिरफ्तार किया है। विजिलेंस की टीम को एक व्यक्ति ने शिकायत दी थी कि महिला थाने में दुष्कर्म और अन्य धाराओं में दर्ज एक मामले में फंसाने की धमकी देकर उससे बीस हजार रुपए की रिश्वत की मांग की जा रही है और उसे बार बार परेशान किया जा रहा है। मामला विजिलेंस के पास पहुंचा तो विजिलेंस ने जाल बिछाया और महिला ASI पूनम और सब इंस्पेक्टर अंग्रेज सिंह को दस हजार रुपए की रिश्वत के साथ गिरफ्तार कर लिया। शिकायतकर्ता सुखराम ने बताया कि उसके बेटे की शादी कुछ साल पहले yamunanagar की एक लड़की के साथ हुई थी। शादी के बाद दोनों में अनबन रहने लगी, जिस पर उसकी पुत्रवधू ने उसके बेटे सहित अन्य परिजनों के खिलाफ पच्चीस जून को महिला थाने में मारपीट, दुष्कर्म व अन्य धाराओं में केस दर्ज कराया था। केस दर्ज होने से वो बहुत परेशान थे, क्योंकि पुत्रवधू ने उनके खिलाफ झूठा केस दर्ज कराया था। इसी केस के सिलसिले में वो कई दिनों से महिला थाने में चक्कर काट रहा था। सुखराम का आरोप है कि इस मामले की जांच महिला थाने की ASI पूनम कर रही थी, जो धमकी दे रही थी कि उसे भी इस केस में फंसा देंगे और उसे जेल हो जाएगी, जिससे वो डर गया। इसके लिए ASI पूनम और सब इंस्पेक्टर अंग्रेज सिंह ने उससे बीस हजार रुपए मांगे।
ये मेरे पास पूनम और एक अंग्रेज सिंह जो है ना, दोनों पैसे मांग रहे, मतलब बीस हज़ार मांगे थे बस।
कितने?
फिर इन्हें कहने पंद्रह कर लिए, फिर मैं कहने लगा मखा मैं आठ कर दूँगा। फिर कहने लगे नहीं, पूनम बोली भी नहीं चल अंकल दस तो कर दे। मैं चल दस कर दूँगा बेटा। बोले आप फिर कब? मखा मैं कल आ जाऊँगा दस हज़ार लेगा। बोले ठीक है, फिर कल पहुँच जी। मैं ठीक है पहुँच जाऊँगा। बस जाकर फिर मैंने अपना आज मैं जाना तो सही बुलाया था, तो फिर दे दिए। अरे यूँ कहाँ थे भी तुम सारे अंदर जान इस केस में, मतलब तैं भी तेरे घड़ी भी आते। एक लड़का जो बड़ा है मनोज कुमार हो भी, एक तेरा जुआई है कृपाल हो भी अंदर जाएगा, फिर विकास हो भी अंदर जाएगा, तेरे घर भी अंदर जाएगा, दोनों जी हम सारे अंदर परिवार अंदर जेल में जाए। बस फिर हाँ फिर मैं यहाँ आया, मखा जी मखा भी पैसे मांग रहे, अरे मखा पैसे लेगा बिना कैंसिल करा मुकदमा। फिर ये कह कहना कैंसिल कर देंगे, मैं अच्छा फिर कैंसिल कर दें, फिर मैं ठीक है, फिर मैं लिया कर आया पैसे बैंक में, तो फिर देने पड़े दस हज़ार मजबूरी में, फिर वो क्या करते, मजबूरी में देने पड़े। फिर अफसरों ने पकड़े नहीं, विजिलेंस मौके पकड़े, वहाँ मेरे सामने पकड़े, मेरे सामने पैसे काटे बैंक के, मैंने खुद दिए मेरे हाथ, मैंने अपना मैंने कहा भी हम गिन लो, बोले जब उसका गिन लीजिए, कपड़े पर रखा उन्होंने पैसे मेरे भाई।
वहीं विजिलेंस इंस्पेक्टर जयपाल का कहना है कि सुखराम नाम के व्यक्ति ने विजिलेंस को शिकायत दी थी, जिसके बाद उनकी टीम ने महिला थाने में छापेमारी कर ASI पूनम और सब इंस्पेक्टर अंग्रेज सिंह को गिरफ्तार किया है।
आज हमारे पास सुखराम नाम का आदमी एक ना शिकायत लेके आया था, जिसने बताया है कि उसका मुकदमा हमने खिलाफ एक झूठा मुकदमा दर्ज करवाया हुआ है, जिसको कैंसिल करने के लिए ASI पूनम जो महिला थाना में तैनात है ने बीस हजार की डिमांड करी थी। बाद में उनकी सेटिंग दस हजार में हुई और हमने उसकी शिकायत पर एफ I R दर्ज करके वहाँ रेड करी, तो मौके से हमने दस हजार रुपये जो मुद्दई से लिए हैं सब इंस्पेक्टर अंग्रेज सिंह ने उसको, और उस महिला ASI को जो उस मुकदमे की आई ओ थी तो मौके पे गिरफ्तार कर लिया था, जिनसे पूछताछ जारी है। अंग्रेज सिंह जो मैं बता रहा हूँ उसकी पेंट की जेब से बरामद हुआ था। बस पूछताछ है उनसे, कोई और भी इन्वॉल्वमेंट तो नहीं है किसी की।
बहरहाल मामले की जांच की जा रही है। शिकायतकर्ता ने विजिलेंस टीम को एक रिकॉर्डिंग भी दी है, जिसमें ASI पूनम कह रही हैं कि उसे एक भी पैसा नहीं चाहिए, लेकिन थाने की एस एच ओ बिना रुपए लिए केस कैंसिल नहीं करेगी। इसलिए अब महिला थाने की एस एच ओ दीपिका की भूमिका की भी जांच की जाएगी। yamunanagar से सुमित ओबरॉय, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।